Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ बहुत ही प्यारी सी sleeves की डिज़ाइन। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो देखो यहाँ पर हमने जैसे sleeves कट करनी होती है वैसे हमने कट कर लिया है। इसके बाद आपको मेन फैब्रिक वाली sleeves साइड में रखनी है। सबसे पहले हम अस्तर वाली sleeves लेंगे। तो यहाँ पर देखो हमको जितना भी स्पेस रखना है, आगे हमारी बॉर्डर रहेगी तो हमने यहाँ पर साढ़े पाँच इंच का नाप ले लिया है। आपकी sleeves के लंबाई के अकॉर्डिंग आपको ले लेना है, जितना भी आपको स्पेस रखना है खुला हुआ, ठीक है। तो बस उतना लेना है, मतलब मेज़रमेंट निकाल लेना है। और अब हम यहाँ पर पेपर पेस्टिंग ले लिए हैं और इसको चार फोल्ड में करेंगे। पहले एक बार इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर से एक बार, क्योंकि हमें दो sleeves के लिए साथ में ही मतलब ये पैटर्न निकल आएगा तो बराबर रहेगा, बार बार निकालना नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से हमने इसको चार फोल्ड में कर लिया है और फोल्डेड साइड एक साइड को मतलब फोल्डेड साइड भी होना चाहिए। तो बस इस तरह से ऊपर नीचे से अब बराबर कर लेने लेना है। मैंने यहाँ पर पिन से सिक्योर कर दिया है जिससे कि हमारा पेपर पेस्टिंग इधर उधर खिसके नहीं, कटिंग अच्छे से कर पाएँ। तो इस तरह से हमने ऊपर नीचे बराबर कर लिया है। बराबर करने के बाद यहाँ पर अंदर की साइड हम एक निशान डाल रहे हैं जो कि हम ढाई इंच पर वो सॉरी डेढ़ इंच पर डाल रहे हैं। तो आपको जितना भी मतलब मैंने जैसे बताया यहाँ पर आपको जितनी स्पेस रखनी है उसी हिसाब से, बाकी मैं कितना ले रही हूँ वो आपको सारा मेज़रमेंट बता रही हूँ। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर एक पत्ती का सेप दिया हुआ है। तो इस तरह से हम पत्ती का सेप देंगे और बाहर से कटिंग करेंगे और जो हमारा पूरा पैटर्न है अंदर वाला उसको भी कट कर लेंगे। हाफ इंच बाहर से भी कटिंग करके इस तरह से पैटर्न को बना लेंगे। अब हम इसको दूसरे फैब्रिक में रखेंगे। तो देखो ब्लाउज़ जब हम बनाते हैं, अगर एक अस्तर से बनाते हैं तो वहाँ पर इतना कपड़ा नहीं बचता है कि हम अस्तर उसी कपड़े को यूज़ कर लें। तो यहाँ पर मैंने दूसरा फैब्रिक लिया हुआ है और बस इस तरह से इन पैटर्न को रख के प्रेस लगा लेंगे। तो जो चिकना वाला भाग है उसे नीचे की साइड को रखना है, ये पतला वाला पेपर पेस्टिंग है मेरा, ठीक है। अब यहाँ पर हम हाफ इंच का फैब्रिक छोड़ते हुए पूरे गुलाई पे हम यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेंगे। दोनों पे ही हमने यहाँ पर इस तरह से कटिंग कर लिया है। अब जो हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसको अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम पूरे में सिलाई लगा लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। ये एक पत्ती कंप्लीट हो गई है। सेम तरीके से दूसरी पत्ती भी हमने कंप्लीट कर लिया है। दोनों sleeves के लिए साथ में पैटर्न बनाते चलते हैं। तो यहाँ पर अब देखो हमने एक पट्टी ली हुई है जो कि हमें आगे sleeves में फ्रिल भी लगानी है। तो उसके लिए हमने डबल फोल्ड करके एक बार सिलाई लगा लेंगे जिससे कि फ्रिल बनाने में आसानी रहेगी। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लिया है।
तो इस तरह से सिलाई
सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर देखो हम फ्रिल डाल लेंगे। तो बस छोटी छोटी सी यहाँ पर हम फ्रिल बना लेंगे क्योंकि हमें यहाँ पर आगे की साइड फ्रिल भी लगानी है। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जब तक मैं फ्रिल बना रही हूँ तब तक आप लोग चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस तरह से ये हमने यहाँ पर अपनी फ्रिल बना के रेडी कर ली है। अब जो हमने फ्रिल बनाई हुई है ना, उसको देखो, हम जो हमारा अस्तर है वो ये हम सीधे साइड में रखें, सीधे साइड अस्तर के सीधे साइड में हम इस फ्रिल को रखेंगे और रखने के बाद यहाँ पर आगे की साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रिल देख रहे हो कैसे रखी है, जो मार्जिन हो उसे हम बाहर की साइड को रखेंगे, खुले साइड को, और जो मार्जिन वाला नहीं है उसको अंदर की साइड को हमने रखा है। इससे क्या होगा, हमारा जो मार्जिन होगा ना वो पूरा अंदर की साइड अच्छी फिनिशिंग के साथ में फोल्ड हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा सीधा साइड है तो सीधा साइड में हम अपने अस्तर के फैब्रिक को रखेंगे, यानी कि जो हमारा सीधा साइड है सीधे साइड में हमने इस तरह से रखा हुआ है मेन फैब्रिक के सीधे साइड में, और बस इस तरह से फ्रिल वाले भाग को बीच में रखना है और बस इस तरह से यहाँ पर इसे रखना है। आप वीडियो पे बहुत क्लियर देख पा रहे हो। और यहाँ पर ऊपर से हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ सिलाई लगाया। अब इसको पूरा ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसको हम फिर से एक बार ऐसे रखेंगे। अब ऐसे रखने के बाद यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो अच्छे से फिनिशिंग से यहाँ पर पूरे में सफाई ला के ना है, बस ऊपर से यहाँ पर एक बार सिलाई लगा लेंगे। ये हमने यहाँ एक बार सिलाई लगा दिया। इसके बाद अब जो हमारा मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक है तो देख सकते हो यहाँ पर कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है आगे की साइड, है ना। अब हम यहाँ पर मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक पूरा जोड़ लेंगे। तो इस तरह से पूरे में हम सिलाई लगा लेंगे साइड साइड से, और जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक होगा उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो इस तरह से ये हमारी एक स्लीव्स बन के रेडी हो गई है, देख सकते हो। मतलब अभी इतना ही कंप्लीट है, अभी आगे पैटर्न देखेंगे इसका। तो ये हमारी इतना फ्रिल लग गई है। अगर आपका भी केवल फ्रिल लगाना है ना तो इस तरह से लगाओ, आपका जो मार्जिन बाहर की साइड रहता है ना वो बिल्कुल भी नहीं रहेगा और अच्छी फिनिशिंग से आपकी स्लीव्स फोल्ड होगी, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपनी स्लीव्स का सेंटर निकाल लेंगे, जो कि मतलब क्योंकि यहाँ पर हमें सेंटर पर ही पैटर्न बनाया बनाना है, जो हमने पत्ती बना के रखी है, तो ये हमने सेंटर पर एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये हमने यहाँ पर इसको फोल्ड करके इस तरह से लाइन बिल्कुल सेंटर निकाल लिया है। अब जो हमने यहाँ पर पत्ती बना के पैटर्न को रखा था उसका भी हम सेंटर निकाल लेंगे इस तरह से। तो सेंटर पर यहाँ पर भी लाइन खींच देनी है। तो ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया। अब जो हमने ये पैटर्न बनाया है इसको हम बिल्कुल सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए ऐसे रखेंगे और रखने के बाद बस यहाँ पर पिन से सिक्योर कर लेंगे और यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगाएंगे। तो बस यहाँ पर हम पूरे में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमने सिलाई लगाया। अब इसको फिर से इसी तरह से फोल्ड करेंगे, क्योंकि बीच के फैब्रिक को हमें कट करना होगा, तो इसी तरह से फोल्ड करके ही इसे कट कर पाएंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया।
अब कट करने के बाद सारा फैब्रिक बाहर निकाल देना है। निकालने के बाद यहाँ पर अब हम छोटे छोटे से कट लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम छोटे छोटे से बिल्कुल कट्स लगा देते हैं और जो हमारा मार्जिन है उसको अंदर की साइड को फोल्ड कर देंगे और ऊपर से अब एक फिनिशिंग वाली सिलाई लगा देंगे। अगर आप यहाँ पर लेस वगैरह कुछ भी लगाना चाहो तो अब इस टाइम पे मतलब इसके बाद यहाँ पर आप लेस भी लगा सकते हो, लेकिन मुझे लेस वगैरह कुछ नहीं लगाना है, सिंपल सा रखना है। ये हमने यहाँ पर इसे लग, सिलाई लगा दिया। अब इसके बाद जो हमारी साड़ी की लेस थी उसको ले लेना है, यानी कि ब्लाउज़ में ही लेस निकली हुई थी तो इसको हमें लगाना है ब्लाउज़ में, sleeves में। तो इसको हमने इस तरह से कट किया, सेम मतलब बीच से अलग करना है। देखो जब कोई कोई साड़ी में क्या होता है, इतनी कम लेस होती है ना कि पूरे हाथ में भी नहीं आ पाती है, तो जितनी आएगी उतनी ही हम लगाएंगे, क्या कर सकते हैं। तो इस तरह से आगे हमने लेस लगा दिया। अब यहाँ पर हमारा जो sleeves का पैटर्न है उसको हम इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर इसका मतलब पूरा जो हमारा राउंड है इसको हम निकाल लेंगे बिल्कुल। यहाँ पर उसी के नाप से हम यहाँ पर एक निशान डाल देंगे पेपर में और बस उसके बाहर से यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए, मतलब हाफ इंच पेपर एक्स्ट्रा लेते हुए यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेंगे और फिर से इसको सेंटर भी निकाल लेंगे। इस तरह से ये हमने इसे फोल्ड किया तो इसका सेंटर निकल आया और यहाँ पर एक सेंटर पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। ये हमने सेंटर पूरा निकाला। अब यहाँ पर हम मतलब रेडीमेड डोरी ले रहे हैं और यहाँ पर हल्की तिरछी में डोरी को रखेंगे और पूरे में सिलाई लगा लेंगे। बस पेपर के बराबर बराबर से इनको रखना है और सेंटर से रखना है, इस तरह से सिलाई लगानी है। तो मेरे पास जो ब्लाउज़ था उसमें इतना फैब्रिक नहीं था कि वहाँ से मैं डोरी निकाल पाती। अगर मेरे पास फैब्रिक बचता तो डोरी अगर आप जैसे सेम सेम ब्लाउज़ के कलर की ही निकाल के लगाओगे ना तो वो ज़्यादा अच्छी लगेगी। लेकिन वैसे इसमें भी अच्छा लग रहा था डिज़ाइन, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर वो अगर आपके पास फैब्रिक बच रहा है तो सेम कलर का लगाइएगा ये डोरी, तो बहुत ही अच्छी आपकी डिज़ाइन और भी ज़्यादा अच्छा लुक आएगा। और बस इस तरह से यहाँ पर इसको हम तिरछे में यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, जैसे हमारी पत्तियों में तिरछे में लाइनिंग लाइनिंग होती है ना वैसे ही। और अब हम इसको इसके अपोजिट साइड भी इसी तरह से रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। और जो भी एक्स्ट्रा का फिर बाद में जो हमारा मतलब जो डोरी है वो थोड़ी एक्स्ट्रा निकली हुई है, कोई बात नहीं, उसको सिलाई लगाने के बाद ही उसे कट करें आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं और ना ही कोई बिल्कुल भी फिनिशिंग से काम करना है, ठीक है, कम ना पड़ जाए। इस तरह से ये हमने यहाँ पर स्लीव मतलब इतना पैटर्न तैयार किया। और अब हम यहाँ पर एक पट्टी ले लेंगे जो कि मैंने एक इंच के लगभग चौड़ी ली है और लंबाई आपको आपके पत्ती के मतलब जितनी पत्ती हो उसी के अनुसार लेना है और बस इसको इस तरह से यहाँ पर रखेंगे सेंटर पर और सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड से। ये हमने सिलाई लगा दिया है तो एक पत्ती हमने तैयार कर ली है। अब जो हमारी ये पत्ती तैयार है, इस पत्ती को हम यहाँ पर इस तरह से रखेंगे और पेपर को सिक्योर कर देंगे जिससे कि इधर उधर भगे नहीं और बस यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो सेंटर से बिल्कुल मिलाते हुए हमने यहाँ पर रखा है और ये हमने सिलाई लगा दी है, आप देख सकते हो। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पूरे में सिलाई लगा लिया है। अब जो हमारा पेपर है उसके वो हम निकाल देंगे अच्छे से। तो बस ये हमारी पूरी डिज़ाइन बनके रेडी हो गई है वीडियो मतलब यहाँ पर और मैं थोड़ी सी मोती वगैरह भी बीच में लगा दूँगी। तो वीडियो कैसा लगा है कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.